सभी को जय मसीह की। मसीह में भाई बहनों, आज मैं आपके साथ एक छोटी सी कहानी शेयर करने जा रही हूँ। सुरेश नाम का एक आदमी था। वह अपने दोस्तों के साथ पानी के जहाज़ की यात्रा के लिए निकला। उसकी यात्रा सुखद से चल रही थी, सब तरफ खुशनुमा माहौल था। लेकिन अचानक एक बड़ा तूफान आया और जहाज़ पानी में डूब गया, लेकिन सुरेश उसमें बच गया। जब सुरेश को होश आया तब उसने अपने आप को एक एकांत टापू पर पाया, जहां पर उसे कोई भी नज़र नहीं आ रहा था। लेकिन सुरेश ने अपने आप को संभाला और हिम्मत दी। जो कुछ चीज़ें उसके पास बची थी उन्हीं चीज़ों से उसने अपने जीवन का निर्वाह किया और उसने छोटी सी झोंपड़ी बनाई। वह नित्य प्रभु की प्रार्थना करता था। वह अपनी प्रार्थना करना कभी नहीं भूलता था। एक दिन जब वह नदी के किनारे मछली पकड़ने के लिए गया तो दुर्भाग्यवश उसकी झोंपड़ी में आग लग गई। जब वह वापस आया तो जोर जोर से रोने लगा। उसने प्रार्थना की कि हे प्रभु, मैं तो नित्य तुमसे प्रार्थना करता हूँ, आप पर आस्था और विश्वास रखता हूँ, फिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ? जब वह जोर जोर से रो रहा था, बिल्कुल असहाय और बेबस हो गया था, तब उसने जब नज़रें ऊपर उठाई तब उसने एक बड़ा जहाज़ अपनी ओर आते देखा। वो जहाज़ उसके पास रुका। उसमें कुछ लोग थे। उन लोगों से उसने पूछा कि आपको किसने बताया कि यहाँ पर कोई है? उन लोगों ने कहा कि जो ये धुआं उठ रहा है इसे देखकर हमने सोचा कि हमें आगे जाकर देखना चाहिए कि ये धुआं कहाँ से निकल रहा है। तभी सुरेश को पूरी तरह से समझ आ गया कि पिता परमेश्वर अपने विश्वासी को कभी भी असहाय और बेबस नहीं छोड़ते हैं। वे हमेशा अपने विश्वासी को मदद और सहायता करते हैं। और सुरेश भी उन लोगों के साथ जहाज में बैठकर उनके साथ अपने घर को वापस रवाना हुआ। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, इसी कहानी के आधार पर हम पवित्र शास्त्र में Romeo chapter five verse six में पढ़ते हैं, क्योंकि जब हम निर्बल ही थे तो मसीह ठीक समय पर भक्तिहीनों के लिए मरा। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, असहाय होने का क्या मतलब है? पौल ने एक ऐसे ग्रीक शब्द का इस्तेमाल किया जिसका अर्थ है कोई ताकत या क्षमता ना होना, पूरी तरह से शक्तिहीन और कमज़ोर महसूस करना। जब यीशु इस दुनिया में आए थे तब हमारी यही हालत थी, लेकिन वो असहाय लोगों को बचाने आए जो खुद को नहीं बचा सकते थे। मसीह में भाई बहनों, जीवन भर हम असहाय बने रहते हैं। हम अपने संसाधनों और क्षमताओं पर इतनी आसानी से भरोसा करते हैं, लेकिन जीवन के अनुभव हमें यह याद रखने में मदद करते हैं कि आंख झपकते ही हमारे जीवन की स्थिति बदल जाती है।
मसीह में भाई बहनों, इसी तरह पवित्र शास्त्र में हम two Corinthian chapter twelve verse ten में हम पढ़ते हैं, इस कारण मैं मसीह के लिए निर्बलताओं में और निंदाओं में और दरिद्रताओं में और उपद्रवों में और संकटों में प्रसन्न हूँ, क्योंकि जब मैं निर्बल होता हूँ तभी मैं बलवंत होता हूँ। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, बाइबल हमें याद दिलाती है कि जब हम पूरी तरह से परमेश्वर पर निर्भर होते हैं तो हम सबसे मजबूत होते हैं। जैसा कि पौल ने लिखा है, जब मैं कमज़ोर होता हूँ तब मैं मजबूत होता हूँ। जब हमें महसूस होता है कि हम अपने आप में असहाय हैं, जब हम हर चीज़ के लिए उस पर पिता परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं और हम उसकी शक्ति की ओर आकर्षित होते हैं तो हम मजबूत होते हैं। मसीह में भाई बहनों, इस तरह से एक प्यार को कैसे समझ सकते हैं? ये पूरी तरह से मानव स्वभाव से पूरी तरह से विपरीत है। जब हम उसकी मदद के लायक नहीं थे तब भी परमेश्वर ने हमारी मदद के लिए हमारे पास पहुंचा। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, इसी तरह हम भजन संहिता चैप्टर थ्री वर्स थ्री में हम पढ़ते हैं, परंतु हे यहोवा, तू चारों ओर मेरी ढाल है, तू मेरी महिमा और मेरे मस्तक को ऊंचा करने वाला है। हालेलुया। जब हम कमज़ोर होते हैं, अपने जीवन में असहाय और निराश होते हैं, तो परमेश्वर हमारी ढाल है। वह हमें सीधा खड़ा करता है, हमारी रक्षा करता है और चारों तरफ से हमारी निगरानी करता है। भले ही हम रुकावटों से टूट जाते हैं, सर्वशक्तिमान परमेश्वर हमारी ढाल हैं। परमेश्वर हमको फिर से अपने पैरों पर खड़ा करता है और हमें हरी हरी चरगाहों पर ले जाता है। हम प्रभु पर भरोसा कर सकते हैं, भले हमारे पास कोई ताकत नहीं है, परंतु प्रभु की शक्ति हमारी रक्षा करती है, क्योंकि प्रभु हमारी ढाल है। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, इसी तरह पवित्र शास्त्र में है हम इफिसियों चैप्टर टू वर्स एट में हम पढ़ते हैं, क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ और ये तुम्हारी ओर से नहीं, वरन परमेश्वर का दान है। मसीह में भाई बहनों, आज हमें याद रखना है कि प्रभु की कृपा से हम विश्वास के द्वारा बच गए हैं। ये परमेश्वर का हमारे जीवन में मुफ्त उपहार है। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, इसी तरह भजन संहिता chapter thirty four verse eighteen and nineteen में हम पढ़ते हैं, यहोवा टूटे मन वालों के समीप रहता है और पिसे हुओं का उद्धार करता है। धर्मी पर बहुत सी विपत्तियां पड़ती तो हैं, परंतु यहोवा उन पर से उनसे मुक्त करता है। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, ये वचन हमें बताता है जब हमारे जीवन में रुकावटें, समस्याएं की गहराइयों में हम डूब जाते हैं तो हम आत्मा में लगातार कुचले हुए और टूटे हुए अपने आप को महसूस करते हैं। प्रभु प्रभु के दिल में टूटे हुए और कुचले हुए लोगों के लिए विशेष स्थान है। पिता परमेश्वर हमेशा बोझ से दबे हुओं को, तो परमेश्वर हमारे निकट आ जाते हैं। जब प्रभु हमको दुख में देखते हैं तो हमारा उद्धारकर्ता हमारी ओर बढ़ता है। प्रभु हमसे पहले कहीं अधिक निकट आ जाते हैं और हमारी ओर से हमारे जीवन में काम करते हैं, हमारी मदद और सहायता करते हैं। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, इसी तरह हम फिलिप्पियों चैप्टर फोर वर्स थर्टीन में पढ़ते हैं, जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, परमेश्वर का अनुग्रह पर्याप्त है। हम प्रभु के माध्यम से सभी काम कर सकते हैं जो आपको मजबूत बनाता है। मसीह में भाई बहनों, उस पर भरोसा रखें। हमारा विश्वास सिर्फ प्रभु पर होना चाहिए। प्रभु की मदद से अपने वादों को अपने जीवन में सच करने की घोषणा करें। प्रभु पर निर्भर रहें और उसकी ताकत की ओर आकर्षित हों। हम हमेशा प्रभु पर भरोसा रखें, वो आपको ना कभी छोड़ेगा और ना कभी त्यागेगा। ये कहानी और ये वचन हमें यही शिक्षा देते हैं कि प्रभु अपने विश्वासियों को कभी भी असहाय नहीं छोड़ते हैं। वे हमेशा अपने धर्मी जन और विश्वासियों के साथ रहते हैं और उनकी मदद और सहायता करते हैं, उनकी ढाल बनते हैं। हालेलुया। अब हम प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद पिता परमेश्वर, धन्यवाद पिता परमेश्वर, इस शाम के लिए धन्यवाद पिता परमेश्वर। सुबह से लेकर शाम तक आपने हमें संभाले रखा पिता परमेश्वर। हमारा जीवन सुरक्षित है पिता परमेश्वर, उसके लिए धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। आदर महिमा सम्मान सब आपको चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। आपकी महिमा हो पिता परमेश्वर, आपकी स्तुति हो पिता परमेश्वर, आपकी जय जयकार, आपकी महिमा हो पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर को करोड़ों बार धन्यवाद करते हैं इस शाम के लिए जिसमें हम पिता परमेश्वर की स्तुति और आराधना कर रहे हैं। ये समय भी हमें पिता परमेश्वर ने दिया है। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर इस शाम के लिए। धन्यवाद और विश्वास के साथ अपने आप को तेरे सामर्थ्य भरे हाथों में सौंप देते हैं पिता परमेश्वर। जितने भी इस समय हमारे साथ प्रार्थना में जुड़े हैं पिता परमेश्वर, हमारी प्रार्थना सुन रहे हैं पिता परमेश्वर, उन सब लोगों को पिता परमेश्वर मैं तेरे सामर्थ्य भरे हाथों में सौंप देती हूँ पिता परमेश्वर। प्रार्थना करती हूँ सब लोगों के लिए पिता परमेश्वर, सबको पिता परमेश्वर सुरक्षित रख पिता परमेश्वर, सबकी ज़रूरतें पूरी कर पिता परमेश्वर, अपने अनुग्रह और अपने आशीर्वादों से भर पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, आपको इस शाम में धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर मैं प्रार्थना करती हूँ उन लोगों के लिए पिता परमेश्वर जो बीमार हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर वे तेरे अनुग्रह और महिमा से पिता परमेश्वर चंगाई पाने पाए पिता परमेश्वर, वह हर बीमारी से चंगे हों पिता परमेश्वर। कोई भी बीमारी पिता परमेश्वर से बड़ी नहीं है। हे पिता परमेश्वर, आपने हर बीमारी पर अपनी विजय पाई है पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर सब बीमारों को चंगा कर पिता परमेश्वर, दया कर पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर जो लोग इस समय कोरोना वायरस से पीड़ित हैं पिता परमेश्वर, उन लोगों को भी पिता परमेश्वर मैं तेरे समर्थ भरे हाथों में सौंप देती हूँ पिता परमेश्वर। वो भी तेरे नाम से चंगाई पाएँ पिता परमेश्वर। और पिता परमेश्वर सब चंगे होकर अपने घर वापस जाएं, अपने परिवार के सदस्यों से मिलने पाएँ पिता परमेश्वर। आप दयालु पिता परमेश्वर हैं, आप रक्षा करने वाले पिता परमेश्वर हैं। आप हमारी ढाल, हमारी चट्टान हैं पिता परमेश्वर। हमारा भरोसा सिर्फ अपने पिता परमेश्वर पर है। हालेलुया पिता परमेश्वर। धन्यवाद पिता परमेश्वर, इस शाम के लिए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। आदर महिमा सम्मान सब आपको चढ़ाते हैं। आप हमारे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर हैं। आप हमारे जीवन के मालिक हैं पिता परमेश्वर। आप इस सृष्टि के कर्ता हैं पिता परमेश्वर। आप पाल पालन पोषण करने वाले पिता परमेश्वर हैं। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, हमें संभाले रखने के लिए पिता परमेश्वर, हर वायरस से बचाने के लिए धन्यवाद पिता परमेश्वर। धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर मैं उन लोगों के लिए भी प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर जो इस समय बाढ़ से ग्रस्त हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर उन लोगों पर अपना सामर्थ भरा हाथ रख पिता परमेश्वर। जिस तरह पिता परमेश्वर आपने समंदर को शांत किया था पिता परमेश्वर, उसी तरह इस बाढ़ को भी शांत कर पिता परमेश्वर। सब लोगों की रक्षा कर पिता परमेश्वर। सब लोग अपने जीवन में सुरक्षित रहें पिता परमेश्वर। दया कर पिता परमेश्वर। आप पिता परमेश्वर टूटे और पीसे हुए दिलों को समझने वाले पिता परमेश्वर हैं। हे पिता परमेश्वर, आपने अपने वचन में लिखा है, हे श्रम से थके मांदो मेरे पास आओ, मैं तुम्हें शांति दूंगा। पिता परमेश्वर आप सच्ची शांति देने वाले पिता परमेश्वर हैं, रक्षा करने वाले पिता परमेश्वर हैं। आप हमारे ढाल हैं पिता परमेश्वर। दया कर, सब पर दया कर पिता परमेश्वर। सब पर शांति भरा हाथ रख पिता परमेश्वर, सामर्थ भरा हाथ रख पिता परमेश्वर। यह हमारी प्रार्थना है पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, आप हमारे दयालु पिता परमेश्वर हैं। आपकी करुणा और दया सदा की है पिता परमेश्वर। आप अपने धर्मी जन और विश्वासी जन को कभी भी पिता परमेश्वर बेबस और असहाय नहीं छोड़ते हैं पिता परमेश्वर। आप उनके संग संग रहते हैं पिता परमेश्वर, उनकी हर ज़रूरतों को पूरा करते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर आप धन्य पिता परमेश्वर हैं। आप हर ज़रूरत को पूरा करने वाले, मदद करने वाले पिता परमेश्वर हैं। बहुतायत में आशीष और आशीर्वाद देने वाले पिता परमेश्वर हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, धन्यवाद पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, जितने भी लोग पिता परमेश्वर इस समय हमारे साथ प्रार्थना में जुड़े हैं पिता परमेश्वर, वो सब पिता परमेश्वर तेरे सामर्थ भरे हाथों में आए पिता परमेश्वर। तेरे नाम की महिमा, तेरे नाम का जय जयकार करें पिता परमेश्वर। इस शाम में तेरे नाम की स्तुति और आराधना करें, तेरे वचनों को ग्रहण करें, मजबूती के साथ तेरे वचनों से जुड़े रहें पिता परमेश्वर, आपसे जुड़े रहें पिता परमेश्वर और पवित्रताई में जीवन बिताएं पिता परमेश्वर। धन्यवाद पिता परमेश्वर, इस शाम के लिए मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ पिता परमेश्वर, जो ये समय आपने हमें स्तुति और आराधना करने और प्रार्थना करने के लिए दिया पिता परमेश्वर। करोड़ों करोड़ों धन्यवाद पिता परमेश्वर। हमारी प्रार्थनाओं को सुनने के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ पिता परमेश्वर। ये मैं प्रार्थनाएं मांगती हूँ पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से, आमीन, आमीन, आमीन।